Hi everyone, welcome back to code step by step. My name is Anil. ये फोर्थ पार्ट है हमारे React JS interview question series का। तीन पार्ट मैं पहले बना चुका हूँ। जो हमारा फर्स्ट पार्ट था उसके अंदर हमने सिंपलेस्ट React JS के इंटरव्यू क्वेश्चन देखे थे दस, और जो लास्ट पार्ट होगा, टेंथ पार्ट होगा, उसमें हम लोग हार्डेस्ट इंटरव्यू क्वेश्चन देखेंगे React JS के। सो, हर एक वीडियो के अंदर थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ा रहे हैं हम लोग। जो ये फोर्थ पार्ट है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं Life cycle methods के इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, क्योंकि Life cycle method के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो मैंने दस क्वेश्चन इसके ऊपर ही रखे हैं। यहाँ पे एक मैंने छोटा सा प्रोग्राम भी बना रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इसका आउटपुट दिख रहा है हमें क्लिक के ऊपर। जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो एक स्टेट अपडेट होती है, यहाँ पे डाटा आ जाता है। और यहाँ पे आप इसका कोड देख सकते हो, एक स्टेट लिया है और बटन के क्लिक के ऊपर उसको अपडेट करवाया और यहाँ पे उसको प्रिंट करवाया। अगर आपको ये नहीं पता स्टेट कैसे हो, क्या होती है, कैसे इसको अपडेट करवाते हैं, क्या बटन क्लिक होता है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप एक बार बेसिक React JS पढ़ो और जो हमारे पिछले तीन इंटरव्यू क्वेश्चन वाले पार्ट है ना, वो एक बार देखो, ठीक है। Because अगर आपको स्टेट के बारे में नहीं समझ में आ रहा तो कोई बात नहीं, आपको थोड़ा सा और बेसिक से स्टार्ट करने की जरूरत है। समझ में आ रहा है तो आप बिल्कुल परफेक्ट जगह पे हो। सो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनता है कि Life cycle methods होते क्या हैं। पहली बात आप एक ये बात ध्यान रखना, Life cycle method ना एक प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं होते, एक component से रिलेटेड होते हैं। अगर आपके प्रोजेक्ट में पचास component हैं तो पचास के पचास component के अपने सब अलग अलग Life cycle methods बनेंगे। बहुत से लोगों को ये लगता है कि Life cycle method पूरे एक प्रोजेक्ट का आ, के ही होते हैं। जी नहीं, वो component के हिसाब से होते हैं, प्रोजेक्ट के हिसाब से नहीं होते हैं। सेकंड चीज मैं आपको बताता हूँ, देखो ये होते हैं, अगर इसकी डेफिनेशन के बारे में बात करें, ये प्री डिफाइंड methods होते हैं जो हमारे component को मॉनिटर करते हैं और उनको अपडेट भी कर सकते हैं। मॉनिटर कैसे करते हैं, इसका क्या मतलब है? जब भी हमारा एक component क्रिएट होगा, अपडेट होगा या फिर हमारे डोम से रिमूव होगा, उसको हाइड कर देंगे, तब जो Life cycle method होते हैं ना, तब कॉल होते हैं। तो इस तरीके से उसको मॉनिटर करते रहते हैं कि कब वो क्रिएट हो रहे हैं, कब अपडेट हो रहे हैं, कब कुछ हो रहे हैं। और उनको हम अपडेट कैसे कर सकते हैं? आप एक Life cycle method के अंदर स्टेट भी सेट कर सकते हो, कुछ कंडीशंस वगैरह भी चेक कर सकते हो, कुछ कोड भी लिख सकते हो। तो इसलिए हम कहते हैं कि वो हमारे component को अपडेट भी कर सकते हैं, ठीक है। सो डेफिनेशन क्या बनती है, ये प्री डिफाइंड methods होते हैं component के जो हमारे component को मॉनिटर और अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। ये डेफिनेशन हो गई। ऑल राइट, अब मैं एक छोटा सा एग्जांपल दिखाता हूं आपको पहले कि कैसे हम लोग यूज कर सकते हैं Life cycle method को। सो, मैं क्या करता हूं, यहाँ पे सबसे पहले इंपोर्ट करता हूँ एक चीज। हाँ, और मैं आपको बताऊं, Life cycle method class component में अलग तरीके से यूज होते हैं, फंक्शनल component में अलग तरीके से यूज होते हैं। तो आजकल कुछ लोग डिमांड करते हैं कि आप लोग क्लास component वाले चाहे मत पढ़ाओ, बट फंक्शनल component वाले ही बताओ। तो मैं आपको जो एग्जांपल ले रहा हूँ फंक्शनल component के हिसाब से ही ले रहा हूँ।
सो, यहाँ पे हम लिखेंगे सबसे पहले use effect. Use effect जो हुक होता है ना, इनको कहते हैं हुक। जहां पे आपको React JS के अंदर यूज लिखा हुआ मिल जाए ना यहाँ पे, उसका मतलब है कि वो हुक है और वो क्लास component में यूज नहीं हो सकता, वो बस फंक्शनल component के अंदर ही यूज होगा। तो अब इसको हम यूज कैसे करेंगे, इसको आप इस तरीके से यूज करोगे एज अ फंक्शन, और इसके अंदर आप लोग एक फंक्शन कॉल करोगे। तो आप ये बोल सकते हो कि use effect के अंदर एक पैरामीटर होता है जो कि एक कॉल बैक फंक्शन को कॉल करता है इस तरीके से, बिकॉज ये भी हमने एक फंक्शन बना दिया ना पैरामीटर के अंदर। और यहाँ पे मैं कंसोल कर सकता हूँ, कुछ कंडीशंस लिख सकता हूँ, कुछ भी कोड कर सकता हूँ, your code. तो ये एक बेसिक एग्जाम्पल हो गया Life cycle method का, ठीक है, ग्रेट। अब आते हैं हम नेक्स्ट वाले पार्ट के ऊपर। आपसे ये पूछा जा सकता है कि Life cycle method के अंदर कितने फेज होते हैं। इसके लिए वैसे तो मैंने एक यहाँ पे पूरा का पूरा डायग्राम लिया हुआ है, इसके हेल्प से समझाऊंगा, बट सबसे पहले मैं आपको बेसिकली बता दूं, तीन फेज होते हैं। माउंटिंग, जब आपका component क्रिएट होगा या फिर माउंट होगा। अपडेटिंग, जब आपके component में कोई स्टेट या फिर कोई डाटा अपडेट होता है, Props भी कह सकते हो आप। अनमाउंटिंग, जब आपका component आपकी डोम से या फिर आपके HTML से भी कह सकते हो सिंपल भाषा में, रिमूव कर दिया जाए तो उसको कहते हैं हम अनमाउंटिंग। ये तब कॉल होते हैं जब इनमें से कोई भी फेज होता है वो चलता है। इस क्वेश्चन को कुछ इस तरीके से भी पूछा सकता है, ये फेज पूछ ली, या फिर आपको इस ऐसे पूछा सकता है कि आपके Life cycle method कब रन होते हैं और उनके अंदर आप क्या क्या कर सकते हो। तो आप बता सकते हो जब हमारा component क्रिएट होता है, अपडेट होता है, फिर रिमूव होता है, उस टाइम पे हमारे Life cycle method कॉल होते हैं। और क्या क्या कर सकते हैं हम इनके अंदर, इनके अंदर हम हर तरह का कोड कर सकते हैं। उनके अंदर हम लोग स्टेट अपडेट करवा सकते हैं, वेरिएबल अपडेट करवा सकते हैं, API कॉल कर सकते हैं, कंडीशंस चेक कर सकते हैं, लूप्स लगा सकते हैं, हर तरीके का कोड कर सकते हैं। इसके अंदर कोई आपको कंस्ट्रेंट नहीं मिलेंगे, बशर्ते एक Life cycle method के अंदर आप component नहीं बना पाओगे, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, देखो माउंटिंग फेज होता है, उसके अंदर कंस्ट्रक्टर चलता है और component did life cycle method होता है। क्लास component की एग्जांपल दिए हुए हैं, बट यहाँ पे तीन फेज होते हैं। जब आपका component क्रिएट होता है तो ये होता है, अपडेट होता है तो ये वाली चीजें होती हैं, और जब अनमाउंट होता है तो ये वाली चीज होती है। बस इसके अंदर एक Life cycle method होता था पहले क्लास component में, component will unmount वो चलता था। बट ये सारी की सारी चीजें, चाहे वो क्लास component did unmount हो, did update हो, will unmount हो, गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट हो, कंस्ट्रक्टर हो, रेंडर हो, सारी की सारी चीजें हैंडल हो जाती हैं use effect method से। ये है ना फंक्शनल component के अंदर ये अकेला हुक सारे के सारे Life cycle method को, को कंट्रोल कर लेता है। कैसे मैं आपको बताऊंगा।
डायग्राम समझ में आया कि तीन फेज होते हैं, कब कॉल होते हैं ये समझ में आ गया, Life cycle method क्या होते हैं इसका आप आंसर दे पाओगे। अब एक call back use back method होता है ना, यानी कि एक Life cycle method होता है, तो कब को आ, एक इस तरीके से बनाओ कि जब हमारा component क्रिएट हो वो तभी कॉल हो। Call use effect when component is created only, कि जब वो क्रिएट होगा ना वो तभी कॉल हो, उसके बाद कॉल ना हो। ठीक है, कैसे बनाते हैं देखते हैं हम। सो, सबसे पहले मैंने एक आ, मैं इसको दोबारा से बनाता हूँ बिल्कुल स्क्रैच से ना। इंपोर्ट करेंगे, useEffect लिखेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पे लिख सकते हैं कुछ भी, कंसोल डॉट वन, और यहाँ पे कर सकता हूँ Life cycle method कॉल्ड। ठीक है, ये बन गया। अब ये एक तरीका होगा जब हमारा Life cycle method कॉल होगा, तो ये प्रॉपर नहीं है अभी, इसके अंदर मैं कुछ एडिट करके दिखाऊंगा, बट पहले मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाना चाहता हूँ। जैसे ही मैंने मेरी एप्लीकेशन को रिफ्रेश करा तो यहाँ पे आप देख सकते हो Life cycle method कॉल, ये कॉल हो गया। ठीक है, जो इसने बोला था कि call a use effect when component is created only, तो ये कॉल हो गया। ठीक है, बट इसके साथ में एक प्रॉब्लम है, अगर मैं इस पर क्लिक भी करता हूं ना तो ये फिर से कॉल हो गया। देखो यहाँ पे, ठीक है, मैं फिर से क्लिक करता हूं तो ये फिर से कॉल हो जाएगा। अब तो खैर स्टेट अपडेट नहीं हो रही है हमारी, क्योंकि एक बार स्टेट अपडेट हो, अपडेट हो चुकी है। यहाँ पे क्लिक करूंगा ये फिर से कॉल हो गया। सो, ये एक्चुअली प्रॉपर वे नहीं है कि जब हमारा component life cycle क्रिएट हो तभी कॉल हो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे ब्लैंक एरे पास कर दो। जब आप ब्लैंक एरे इसके अंदर पास कर दोगे ना, तो बस ये जब आपका component क्रिएट होगा ना, देखिए अब मैं इसको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ तो हमारा component क्रिएट होगा रिफ्रेश करने पे, तभी कॉल हुआ। ये देखो, अब मैं बटन पे क्लिक करता हूं तो ये कॉल नहीं हुआ। ठीक है, इस तरीके से आपको अगर ये बोला जाए कि कैसे करोगे, बस जब component आपका क्रिएट हो तभी कॉल हो Life cycle method, तो आप बस यहाँ पे ब्लैंक एरे पास कर देना। दैट मींस जब आपका component क्रिएट होगा तभी ये कॉल होगा, बस, और कभी भी कॉल नहीं होगा। इसका मतलब क्या है, ये क्या एग्जाम्पल बना हमारे Life cycle method का, ये तरीका बन गया component did mount. जब हमारा component माउंट हुआ तब ये Life cycle method चला, बस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। कहता है कि call use effect method when any state और prop will update. अब ये कह रहा है कि एक useEffect method हो इस तरीके से कॉल करो कि जब कोई स्टेट या फिर Props update हो तभी कॉल हो वो। ठीक है, अब देखो मैं यहां से इसको हटा दे रहा हूं इस तरीके से। ठीक है, और यहाँ पे लॉग लगाता हूँ। एक्चुअली मैं लॉग लगाने का रीजन बताता हूँ, यहाँ पे वार्निंग्स काफी सारी आ रही हैं, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे वार्निंग्स हटा देता हूँ, ये भी हटा देता हूँ, इसको मैं क्लीन करता हूँ। अब देखो क्या हुआ, हमारा Life cycle method यहाँ पे कॉल हो गया और जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तब भी ये कॉल हो गया। क्लिक करने पे कॉल है वो तो बढ़िया है, वो तो हमें चाहिए, बट ये रिफ्रेश करने पे भी कॉल हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसको स्टॉप करने के लिए क्या करोगे, जो हमारी स्टेट अपडेट हो रही है ना, यहाँ पे नेम अपडेट हो रहा है, देखो ये वाला नेम, तो इसको आप पास कर दो एज अ पैरामीटर यहाँ पे। तो अब क्या होगा, ये Life cycle method तभी कॉल होगा जब आपकी स्टेट अपडेट होगी। एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, अब कॉल नहीं होगा ये, जस्ट ये लास्ट वाला कॉल हो रहा है, और अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये कॉल हो जाएगा। इसका आपको मैं और भी अच्छा एग्जांपल दे सकता हूँ। मान लो मेरे पास दो स्टेट है, एक यहाँ पे नाम है और एक यहाँ पे ईमेल आईडी है। मैं यहाँ पे लेता हूँ ईमेल और यहाँ पे लिखता हूँ सेट ईमेल, और मैं ईमेल भी के लिए ब्लैंक रख रहा हूँ और एक और बटन ले रहा हूँ मैं यहाँ पे क्या करता हूँ सेट ईमेल। जब मैं ईमेल कॉल करूँगा ना तब हम Life cycle method कॉल नहीं करेंगे, बस नेम के ऊपर ही करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे करता हूँ anil Sidhu at the rate test dot com, ठीक है। सो, जैसे ही मैं यहाँ पे सेकंड वाले पे क्लिक करता हूँ जिसके ऊपर हमारी ईमेल एड्रेस आती है, तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ भी कॉल नहीं हुआ। अब जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ तब आप देख सकते हो Life cycle method कॉल, ठीक है। सो, इस तरीके से हम एक स्पेसिफिक स्टेट या प्रोब के ऊपर भी अपडेट करवा सकते हैं। मान लो आपके पास पचास स्टेट है और आप चाहते हो कि दो स्टेट के ऊपर कॉल हो जाए, मान लो नेम, ईमेल, फोन नंबर, पता नहीं कुछ कुछ है, आप दो पे चाहते हो तो कोमा करके दो स्टेट दे दो। अब तीसरी स्टेट कोई होगी ना उसके ऊपर ये Life cycle method नहीं चलेगा, बस दो के ऊपर ही चलेगा। ग्रेट। अब एक और एग्जांपल है यहाँ पे, ये बोल रहे हैं कि call a useEffect when component is unmounted. इसका मैं आपको एक्चुअली एग्जांपल तो नहीं दिखा पाऊंगा, अगर मैं एग्जांपल बनाने बैठा ना तो मुझे एक पूरा पूरा प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, बट स्टिल मैं आपको एक छोटा सा कोड लिख के दिखा देता हूँ कि क्या कोड इसके ऊपर रन होगा हमारा। सो, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक और Life cycle method ले सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। अच्छा मैं इसको कमेंट ही कर देता हूँ, ये हमारा बाद में कभी काम आ जाएगा। use effect इस तरीके से, और यहाँ पे आपको रिटर्न करना है, रिटर्न, और जब आप इसको यहाँ पे कंसोल लिख दोगे ना कुछ भी, और या फिर यहाँ पे कुछ भी कोड लिखोगे तो वो बस तभी चलेगा जब आपका component अनमाउंट होगा, यानी कि जब आप एक component को हाइड कर दोगे तब चलेगा वो, ठीक है। ऑलराइट, सो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड जाते हैं। Okay, how can useEffect make a infinite loop, और हम इसको रिजोल्व कैसे कर सकते हैं। बिल्कुल एक जो, अच्छा मैं दोनों स्टेट को हटा देता हूँ अभी के लिए ना, ताकि एक ही स्टेट बचे हमारी, इन फालतू चीज़ों को हटा देता हूँ मैं, इसको भी हटा देता हूँ, इसको भी दोबारा लिखेंगे हम यहाँ पे। ये कह रहा है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हो कि एक जब भी आपका एक Life cycle method चलेगा, use effect चलेगा, तो आपको वो infinite loop में लेके चला जाए, बिकॉज ऐसी प्रॉब्लम हमें कभी कभी आती हैं और उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। पहले तो आपको infinite loop बना के दिखाता हूँ क्या होता है यूज, मतलब कि कैसे बनेगा use effect, क्या होता है ये आपको पता ही होगा, नो डाउट इसमें तो। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट वॉर्न, और ऐसे करने के ऊपर मैं यहाँ पे लिखता हूँ useEffect कॉल्ड, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे आते हैं, ये ऑब्वियसली कॉल हो रहा होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। अच्छा, मुझे यहाँ पे वो नहीं लोगो लगाना पड़ेगा, मैंने वो हटा रखा है, लोगो लगा दिया और यहाँ पे हमें दिख गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ये एक नॉर्मली चलेगा। बट अगर मैं इसके अंदर स्टेट अपडेट करवा दूं इस तरीके से, अब देखना आप क्या होगा, क्या होने वाला है। अब मैंने क्या करा, इसके अंदर स्टेट एक अपडेट करवा दी, और जैसे आप यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे कुछ अलग से दिखाई नहीं देगा, नॉर्मली दिखाई देगा जैसे कि फ्लो होता है, देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये एक बार ही अपडेट हुआ। अब इसके अंदर आप लोग ना कुछ रैंडम अपडेट करवा दो, यहाँ पे बताता हूँ मैं, लेट से कि आप यहाँ पे करवा दो मैथ डॉट रैंडम, बिकॉज ये हर बार न्यू वैल्यू देगा आपको, ठीक है। और अब देखना यहाँ पे चलता है infinite loop, थोड़ी देर में नॉर्मल चला और फिर यहाँ पे देखिए मैक्सिमम डेप्थ एक्सीड, तो इस तरीके से यहाँ पे चल गया infinite loop, और यहाँ पे एरर्स वगैरह भी आ रहे हैं। सो, इसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ये एक्चुअली हुआ किस वजह से, बिकॉज हमने एक सेट स्टेट करवा दी, यहाँ पे हर बार इसमें न्यू वैल्यू आ रही थी और वो कॉल होती रही बार बार। तो इसको आप किसी कंडीशन पे कॉल करवाओ, या तो इसको एक बार बोलो कि जब आपका component चल रहा है तभी अपडेट करवाओ, या फिर कोई आपकी ईमेल या फिर एक्स स्टेट है फिर Props है उसके बेस के ऊपर करवाओ। अब देखो, अब मैंने क्या करा, इसको जब हमारा component माउंट होगा ना उसके बेस पे करवा दिया। अब इसके अंदर कोई भी लूप नहीं चलेगा, थोड़ा हैंग हो गया, दैट्स ओके, बट यहाँ पे देखिए अब कोई लूप नहीं चल रहा। तो आपको यहाँ पे उसके अंदर कंडीशंस पास कर देनी चाहिए कि ईमेल स्टेट है तभी अपडेट हो। यहाँ पे नेम पास मत कर देना, सोच रहे हो कि नेम ही पास कर देते हैं, नेम तो ऑलरेडी अपडेट हो ही रहा है, तब भी ये बार बार ही चलेगा, करके देख लो बेशक से। अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ तो यहाँ पे देखिए बार बार फिर से वही अपडेट हो रहा है। या तो कोई और स्टेट पास करो, कंडीशन लगाओ, फिर यहाँ पे component जब हमारा क्रिएट होता है तो उसके बेस के ऊपर लगाओ, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इस प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकते हैं और इस केस में हमारी ये प्रॉब्लम infinite loop वाली प्रॉब्लम आती है। अब आती है कि क्या हम लोग एक component के अंदर एक से ज़्यादा use effect बना सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक आपने use effect इस तरीके से बना लिया, दूसरे के अंदर आपने यहाँ पे आपकी स्टेट या फिर प्रोप ये पास कर दिया, थर्ड आपने नॉर्मली कॉल कर दिया, तो यहाँ पे आप कर सकते हो, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बशर्ते आप उसके अंदर अपना काम है वो सही करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे कर सकते हो, ऐसी कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। Okay, that's also good. Now let's jump on the next question.
अच्छा ये दोनों सेम क्वेश्चन हो गए, sorry for that. Okay, the next question is, क्या हम लोग use effect को एक बटन के क्लिक के ऊपर कॉल कर सकते हैं? आंसर है नहीं, आप नहीं कर सकते। अगर आप चाहते हो कि इस use effect को बटन के क्लिक के ऊपर कॉल करो तो आप नहीं कर पाओगे। इसको कैसे कॉल कर सकते हो? एक बटन के क्लिक के ऊपर स्टेट अपडेट करवा लो, ठीक है, जैसे कि हमने पहले भी करके दिखाया था आपको, ये स्टेट अपडेट होगी तो हम यहाँ पे लिख देंगे नेम, कि नेम के बेस के ऊपर चलेगा, तब ये use effect चल जाएगा। तो इस तरीके से आप करवा सकते हो, बट अगर डायरेक्टली आप चाहते हो कि आपका component है वो बटन के क्लिक के ऊपर use effect को कॉल करे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ओके, और क्वेश्चन है, ये डबल डबल क्यों बन गया, I don't know. Okay, after that एक और क्वेश्चन है कि ये use effect या फिर हुक्स, सारे हुक्स के एक साथ इंट्रोड्यूस हुए थे स्टार्टिंग में, वो कब इंट्रोड्यूस हुए थे? वो हुए थे रिएक्ट 16.3 के अंदर। और अभी कौन सा रिएक्ट का वर्जन चल रहा है? ऑफिशियली चल रहा है 17.02, और वैसे 18 अल्फा भी आ गया है, बट वो अभी के लिए पहले अल्फा में है, फिर बीटा में आएगा, फिर स्टेबल रिलीज में आएगा, तो उसको टाइम है। तो आप लोग अगर बोलोगे कि कौन सा वर्जन है, तो ऑफिशियली 17.02 ही चल रहा है। और क्या हम लोग हुक्स को क्लास component में कॉल कर सकते हैं? जी नहीं, आप लोग नहीं कॉल कर सक-, कर सकते हो, उनको बस फंक्शनल component में यूज कर पाओगे, क्लास component में यूज नहीं कर पाओगे। एक हुक की पहचान क्या होती है? एक हुक के स्टार्टिंग में अगर यूज लगा है, that means this is a hook. Use का मतलब ये होता है हुक, चाहे use effect हो, यूज कॉल बैक हो, यूज मेमो हो, यूज स्टेट हो, कुछ भी हो, अगर यूज लगा है दैट मीन्स वो एक हुक है। So thank you so much for watching this video, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।